Hello everyone, welcome to sleepy classes आज हम लोग देखेंगे number system में lecture 11 अभी तक हमने number system में अपना majority वाला portion कवर कर चुक है हम लोग जैसे remainder कवर कर लिया, हमने divisibility कवर कर लिया और भी जो topics था उसको भी कवर किया तो अब जो है हम लोग आज देखेंगे factors, prime factorization और कैसे हम लोग factors में deal करते हैं और इससे पहले वाला जो हमारा remainder का जो question वाला series था उसको भी आप practice कर सकते हैं उसको आप अच्छे से उसको practice करिए क्योंकि वो more than enough है आपके most of the exams के लिए SSC, CSAT, RBI comment section में हम लोग को ऐसा question मिलता है कि ये lecture जो है is it enough for CSAT तो इस बात की guarantee है कि इसमें जितना भी portion cover हो रहा है वो CSAT के level से definitely उपर है ठीक है क्योंकि CSAT का maths का level जो होता है वो SSC के level से नीचे होता है ठीक है तो हम लोग CSAT का level तो आराम से breach कर देंगे अगर आप इतना cover कर ले रहे हैं तो CSAT तो आपका easily हो जाएगा कोई उसमें doubt ही नहीं है और उसके बाद बचता है हमारा जो SSC है तो SSC में भी यही सब concepts लगते हैं लेकिन हो सकता है हमारा जब exam आएगा तो हम लोग SSC specific जो हमारा series चलेगा तो उसमें हम लोग questions करेंगे SSC के specific ठीक है concept same चीज लगेंगे ठीक है ऐसे भी हमारा जो quant का कोशिस रहता है कि वो more मतलब level का रहे SSC और banking का ठीक है तो अगर बाकी CSAT वाले लोग भी जो देख रहे हैं उनके लिए भी यह काफी है आराम से इससे जो है अपना पूरा syllabus कवर कर सकते है आप questions देखिए होता क्या है concept same होता है लेकिन आपको क्या रहना है कि आपको सिफ अलग-अलग exams के questions practice करने रहते हैं जैसे अगर कोई CSAT का preparation कर रहा है तो वो इसी lecture को देखके फिर CSAT का question bank उठाए और वहाँ से practice करें ठीक है तो उनका जो है वो हो जाएगा इसी कारण आप लोग इस lecture series को follow करते रहिए और questions जो lecture में भी कराया जाते हैं वो भी आप कह सकते हैं बहुत हैं अगर कोई for example practice नहीं कर पा रहे हैं time constraint के वियसे क्योंकि prelims में बहुत time आपका GS में चला जाता है तो अगर कोई question bank practice नहीं कर पा रहे हैं वैसे practice करना तो जरूरी है लेकिन अगर नहीं कर पा रहे हैं तो अगर आप series जैसे हमारा series में जो questions किया गया है जो वीडियो में जो questions किया गया है उसको भी अगर आप कर लें तो आपका chances जो है वो बहुत काफी अच्छा रहेगा exam में ठीक है तो परेशान होनी की बात नहीं है आप बस इस series को follow करते रहे क्योंकि अभी prelims जो है वो delay हो गया है और यह आपके पास golden period है अपने CSAT को अच्छा करने का क्योंकि अगर आप once CSAT अपना अच्छा कर लिए तो आप कितना भी attempt देते हैं तो आपको फिर ये tension नहीं रहता है कि आपका CSAT निकलेगा या नहीं क्योंकि लोगों को बहुत tension लगा हुआ रहता है खास करके जो non science background वाले लोग होते हैं उनको बहुत problem होता है कि CSAT हमारा निकलीगा की नहीं तो इस confusion में वो mains का तैयारी भी नहीं कर पाते हैं तो इसी लिए आप अपना quant को अच्छा करिए क्योंकि आपका CSAT में उससे surety आ जाता है ठीक है तो आज हम लोग लेक्चर स्टार्ट करते हैं lecture 11 सबसे पहले हमारा question for you जो हमने पिछले lecture में दिया था आपको ये आपके लि 7 the result is 8b2 8b2 is divisible by 3 ठीक है इतना अच्छा हमको पता है की 8b2 is divisible by 3 what is the largest possible value of a ठीक है अब दिखिए यहा पर क्या है की 8b2 जो भी number है a और b जो है वो unknown है ये जो numbers है ये digits unknown है तो 8b2 जो है वो divisible है 3 से ठीक है तो कोई भी number जो divisible होता है 3 से तो हमने पढ़ा था divisibility rule में जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो जाके वो lecture देख सकते है हमारा divisibility rule बहुत ही important lecture है वो उसमें हमने पुरा detail में deal किया है तो 8b2 जो है वो अगर 3 से divisible है तो इसका rule क्या होता था 3 से divisibility का की number का जो digits है उसका sum जो है वो भी divisible होना चाहिए 3 से तो देखिए आपर हमको 8 पता औ 10 और 10 प्लस B means 10 प्लस B जो है यह divisible होना चाहिए 3 से ठीक है अब देखिए B का possible value क्या हो सकता है सबसे nearest 10 के बाद कौन सा है 3 से जो divisible है 12 है तो B का value 2 हो सकता है B का value 5 हो सकता है और B का value 8 हो सकता है इस तीनों के अलावा कुछ भी नहीं हो सकता है क्योंकि फिर जो है वो 9 से ब 5 प्लस 5 A 7 अब देखिए 5 प्लस 7 जो है कितना हो जाता है 12 ठीक है और यह ऐसे भी 8 B 2 दे रहा है तो हम लोग इसको यहाँ पर लिख देते है ठीक है अब देखिए 12 है carry over हुआ तो यहाँ पर 3 प्लस 1 यानि यह बन चुका है 4 और 4 प्लस A gives B ठीक है और यह भी आप ध्यान द तो यहाँ पर 3 प्लस A gives B 3 प्लस A gives B अब यहाँ पर देखिए आप कि हम लोग B का value 2 नहीं हो सकता है बताई क्यों नहीं हो सकता है क्योंकि 4 जो है वो obviously यहाँ 3 प्लस 1 जो 4 आ गया तो यह तो 2 से ऐसे भी बढ़ा है तो इसमें कुछ भी add करेंगे तो 2 से तो बढ़ा ही होग तो A का value क्या हो जाएगा अगर B का value 5 होता है तो A का value आ जाएगा आपका 2 ओके हाँ वो 3 प्लस A जो आपका B है तो आपका value हाजाएगा सोरी 3 हम यहाँ लेक रहे हैं यहां 4 हो जाएगा इस बात का ध्यान रख्यान रखिए 4 हो चुका है carry over है तो A का value जो है जब 1 होगा तो तो B का value 5 होगा ठीक है और A का value जब 4 होगा तो B का value 8 होगा ठीक है तो यहाँ पर पूछ रहा है कि what is the largest possible value of A A का largest पूछ रहा है B का नहीं ठीक है तो यहाँ पर जो है value हो जाएगा A का value 4 हो जाएगा तो हमारा सही option जो होगा वो होगा option D ठीक है तो जिन्नों ने भी option D mark किया था उनका सही answer है और बाकी लोग जिनने लोग ने नहीं mark किया वो आप फिर से हमारा वो lecture देखिए तो आप इस question को solve कर सकते हैं अब लोग बढ़ते आगे अब हमारा आज का chapter है factorization factorization हमने पहले भी use किया है time and work में भी use किया था अभी भी हमने number system में भी एक lecture में इसके बारे में थोड़ा बहुत discuss किया था तो factorization से हम लोग यहां क्या मतलब होता है प्राइम factorization किसी भी composite number को हम उसके prime factors में तोड़ सकते हैं ठीक है मतलब जैसे एक number N है जो की composite number है तो A एक prime number है raised to the power P into B raised to the power Q into C raised to the power R आगे जितना भी जाए ठीक है कितना भी बड़ा number हो सकता है तो इस format में हम किसी भी composite number को break कर सकते है जहाँ पर A, B, C and onwards जो है यह prime number है और यह जो है इनके powers है ठीक है जैसे यहाँ पर देखते है 48 48 को आप prime factorize करिया तो क्या होगा जल्दी से बताए यह 2 into 24 होता है और हम लोग actually इसको कर सकते है 16 into 3 48 होता है तो 16 का raise power हो गया 2 raised to the power 4 into 3 ऐसे लिख सकते है ऐसे आप इसको अगर नहीं आ रहा है आपको तो ऐसे कर सकते है 224 मतलब यह जो हमारा ladder वाला तरीका होता है 2 12 2 6 2 3 तो इस तरह से अगर जो इनको problem हो रहा है उन लोग ऐसे factorize कर सकते हैं पर हमने यहां यहां डाइटल लिग दिया 3 से नहीं जाएगा तो 5 से जाएगा तो कितना हो जाएगा 5 4s are 20 और 45 49 उसके बादा आजाएगा आपका 77 तो यहांनि 245 को लिख सकते हैं 5 into 7 square ठीक है यहां पर 5 भी प्राइम नंबर है 7 भी प्राइम नंबर है वैसे 330 है तो 330 को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं यहां पर दीख इसका एक तो 11 होगा 11 into 30 होता है तो 11 है और यह 5 into 6 हो जाएगा तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ऐसे 2 into 3 into 5 into 11 ठीक है यहां पर देखिए सब का raised है power 1 और जो हो गया 2, 3, 5 और 11 जो है prime numbers है ठीक है तो इस तरह से हमने क्या किया इस तरह से हमने prime factorization किया अब किसी भी composite number को इस त सकते हैं अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अब देखिए हमको पढ़ना क्या है इस ठीक है इस lecture में हम लोग को पढ़ना क्या है वो देख लेते हैं सबसे पहला जो questions ही देखते हैं क्योंकि questions ही आपका specific यह lecture है तो यहां पर देखते हैं सबसे पहला आपको क्या निकालने आता दूसरा हमारा आता है total number of prime factors, prime factors means कि total prime factors आपका कितना आ रहा है, मतलब कितना जो हम लोग देखेंगे वाहाँ पर कि prime factors किसको कहते हैं और कैसे हम लोग total निकालते हैं, तीसरा है हमारा product of factors ये भी important है, आपको देते हैं कि इतना सारा factors है आपका इसका product बताईगी क्या होगा और fourth होता है हमारा sum of factors ठीक है, तो इसको भी हम लोग देखेंगे पहले हम लोग start करते है total number of factors, अब यहाँ पर आपका एक number दिया हुआ है 420, तो सबसे पहले कहा करते है, 420 को factorize कर लेते है composite है, तो इसको factorize करते है, कितना हो जाएगा बताईए, 210 है तो 105, 3 से करते है तो आपका आजाएगा 35 और फिर 5 और 7, तो आपका actually हम इसको लिख सकते है 2 square into 3 into 5 into 7, ठीक है यह आपका है आपका है आपको निकालना है total number of factors, अब आप बोलिए कि total number of factors हम लोग कैसे निकाले तो सबसे पहले बता ही factors क्या है, factors हम लोग वैसा entity को बोलते है जो कि जिससे 420 divisible होगा, ठीक है, अब उसमें जो है कोई भी हो सकता है, ठीक है, 1 से start करें तो सबसे minimum जो है वो 1 है उसके बाद आगे 2 होगा, 3 होगा, 4 होगा, बहुत सारा factors होगा, ठीक है लेकिन हम इस तरह से तो count नहीं करेंगे कि इनका factors कैसे होता है तो हम लोग क्या होता है कि हम लोग एक strategy follow करते है strategy क्या होता है या एक तरीका, एक sequence बोल सकते है देखिए आपका कोई भी factor जो है इसका 420 का, वो इस format पे रहेगा 2 raised to the power, sum power रहेगा A 3 raised to the power B, 5 raised to the power C and 7 raised to the power D ठीक है, अब देखिए A का value क्या क्या हो सकता है यहापे क्योंकि 2 raised to the power 2 है, highest power तो A का value यहाँ पर हो सकता है 0, 1, 2, ठीक है, B का value कितना हो सकता है, 0, 1 क्योंकि 3 का highest power 1 है C का value क्या हो जाएगा, 0, 1, और D का भी possible values होगा, 0, 1, ठीक है ठीक है जे, तो यहाँ पर है मतलब ऐसा हो जाएगा कि अगर हमको factor बनाना हो 420 का तो हम इसमें से कोई भी possible value of A ले सकते हैं, कोई भी possible value of B ले सकते हैं कोई possible value of C ले सकते हैं, कोई possible of D ले सकते हैं तो actually अब क्या question हो गया है, आपका question हो गया counting का ठीक है, आपका आप आगया question counting का, कि A का 3 possible value हो सकता है, B का 2 हो सकता है, C का 2 हो सकता है, D का 2 हो सकता है तो अब कहेंगे कि, मतलब जैसे आप देख लेते हैं, कैसे जैसे, for example, मान के चलिए कि आपका 2 raise to the power 0 है B और into करते हैं, B raise to the power 0, sorry, 3 raise to the power 0 ले लेते हैं, 5 raise to the power 0 ले लेते हैं, और 7 raise to the power 1 ले लेते हैं तो यह आपका finally क्या बनेगा, देखिए 7 बनेगा, 7 भी जो है वो एक factor है 420 का, ठीक है, तो इस तरह से हम लोग possible combinations लेंगे तो अब आप बोलीगा कि अच्छा ठीक है, इसको तो फिर generalize कैसे करें, counting कैसे करें, तो counting आपको इस तरह से करना है इसको erase कर लेते हैं, मतलब आपका कोई भी number एक N है, वो raise to the power है, जैसे A है, raise to the power P है, into B raise to the power Q है, into C raise to the power R है, up to जो भी जा रहा है अगर मान लेते हैं, ऐसे यहीं तक है, तो इनका जो total number of factors होगा, वो कर क्या रहे थे, वो हम लोग क्या कर रहे थे, सिर्फ एक ज्यादा ले ले रहे थे, क्योंकि 0 भी एक possibility है तो हम लोग अगर करेंगे total number of factors, तो हम लोग क्या हो जाएगा रहा, P plus 1 into Q plus 1 into R plus 1, ठीक है मतलब आप easily total number of factors जो है, निकाल सकते हैं, अगर आप क्या करें, कि जो भी आपका prime number आया है, उसका जो भी power है, उसको एक add करीए उसमें, और उसको जो है, multiply कर दीजाए आपस में factorize किये वे, इसका factor 1 होगा, इसका factor 2 होगा, इसका 3 होगा, 4 होगा, 5 नहीं होगा, 6 होगा, 7 नहीं होगा, 8 नहीं होगा, 9 नहीं होगा, 10 नहीं होगा, 11 नहीं होगा, 12 होगा, ठीक है, तो आपका total number of factors कितना होगा, देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6 होगया, अब हम लोग करते हैं, 12 को factorize तो आपका 12 को 2 square into 3 to raise to the power 1 है तो हम लोग क्या करना था कि power में 1 add करना था और multiply करना था तो क्या हो गया 2 plus 1 और 1 plus 1 तो आपका आ गया 3 into 2 gives 6 तो हमारा यहां पर भी 6 आया था और यहां भी जो हमारा formula से भी 6 आ गया तो आपने देखा यह कैसे जो है आपको total number of factors जो है वो निकालने आ सकता है फिर हम लोग देखते है even and odd factors ठीक है देखिए even and odd factors क्या हुआ कि जैसे example हम लोग लेते है 60 का 60 एक number है ठीक है इसको पहले factorize करिए factorize करते है तो हमारे क्या हो जाएगा बताइए 15 into 4 होता है आपका 60 तो हम लोग क्या सकते है 2 square into 3 into 5 ठीक है अभी तक हम आप हमने देखा कि इनका factors जो हम लोग कैसे कोई भी factor इसका होता था तो क्या लेते थे पॉसिबल combinations तीनों का लेते थे जैसे हो सकता था जैसे example मानि 2 raised to the power 0 into 3 raised to the power 1 into 5 raised to the power 1 possible बहुत सारा combinations है और वो total number of combinations क्या होता था इसमें सबके powers में 1 add कर दीजे और इसको आपस में multiply कर दीजे तो मेरा total number of factors different factors जो था वो निकल गया जाता था पर यहाँ पर अब एक चीज़ ध्यान दीजे कि यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि आपको even या odd factor निकालना है ठीक है तो odd वाला जितना भी factors होगा जितना भी हमारा odd factors होगा उसमें क्या होगा बता है यह common क्या होगा कि उसमें 2 raised to the power 0 ही रहेगा क्योंकि 2 raised to the power अगर हम लोग 1 भी लेते हैं तो वो पूरा जो factor है वो even बन जाता है यह तो आप समझ रहें क्योंकि अब यह मेरा पहुच गया 3 into 5 मतलब आपका कोई नमबर है जो factorization उसका just 3 into 5 है क्योंकि 2 हम लोग ले रहे है 2 raised to the power 0 ठीक है तो अब यही same formula apply करते है आप पर 3 raised to the power 1 है और 5 raised to the power 1 है तो इनका factors क्या आ गया इनका factors आ जाएगा 1 plus 1 into 1 plus 1 तो आपका कितना आ गया 4 factors ठीक है अब यहां पर total factors हमारा कितना था बताए total factors था आपका यहां पर लिखते है 3 into 2 into 2 यह क्योंकि 2 है तो 2 plus 1 3 हो जाता है तो 3 2 तो 6 6 तो 12 ठीक है तो आपका 12 जो है वो total factor है even factor जो है मतब odd factor जो है आपका 4 है 4 जो है आपका odd हो गया तो even हमारा कितना हो जाएगा 12 minus 4 that is 8 ठीक है तो यहां पर देखा कि कैसे हम लोग जो है इस तरह से इसको निकाल सकते हैं अब हम लोग देखते हैं next question यहां पर एक यहां कि आपका total number of prime factors ठीक है total number of prime factors का मतलब क्या हो जैसे 420 को हम लोग अभी किये थे तो आपका कितना आया था 210 105 335 and 57 तो आपका आया था 2 square 3 into 5 into 7 ठीक है तो prime factors का मतलब क्या हो अब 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 अधी prime factors क्या हुआ जो की जो उसके factors जो की prime है तो यहां पर देखे क्या करना है कि आपको simply जवाब से पूछे है कि total number of prime factors निकालना है आपको तो आपको क्या करना है कि जितना भी prime numbers है उनका ज यहां पर यह वन है तो कितना आ जाएगा आपका 2 plus 1 plus 1 plus 1 तो आपका कितना हो गया 2 3 3 4 और 5 तो total number of prime factors of 420 जो हो गया वो हो गया 5 ठीक है आपको total number of factors में क्या करना था इनके number को 1 add करना था और आपस में multiply करना था यहांपको क्या करना है कि यहां पर इनको सबको add कर देना है यह बहुत बेसिक सा कंसेप्ट है इसको देख लिए अब बढ़ते आगे अब दिखे हमारा आता है गया प्रोड़क्ट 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 क्या है जैसे हम लोग लेते है 90 इसकी छावड़ा चोटाli 12 है ठीक है इनका product क्या होगा बताई जैसे 1 into 2 यह ऐसे हम लोग करते है 2 into 2 3s are 6 6 4s are 24 24 6s are 144 और 144 को अगर हम लोग 12 से multiply करते है तो आपका आ जाता है 8 2 4 4 1 8 12 आपका आ गया 1 7 2 8 ठीक है जी 1 7 2 8 जो है आपका आ गया product इसका directly formula क्या होता है product of factors का n जो है वो number है जो यहाँ पर 12 है raised to the power f by 2 f जो है वो क्या है आपका total number of factors ठीक है तो total number of factors क्या आपको सिफ निकाल लेना है total number of factors तो आप ऐसे निकाल लेते हैं इनके power में add करके इनको multiply कर देंगे तो 2 plus 1 3 हो गया और यहाँ पर 1 plus 1 2 हो गया तो 3 to the total 6 factors है ठीक है तो हम लोग क्या करते है number को जो है 12 raised to the power 6 by 2 हो गया 12 cube हो गया तो 12 cube भी हमारा आता है 1728 ठीक है तो देखें आप directly formula से भी आपको use आ सकता है कहीं पर अगर आपको निकालना रहे कि product of factors क्या होगा तो directly आपको क्या करना है n raised to the power total number of factors divided by 2 ठीक है अम लोग बढ़ते हैं आगे अब आगे है sum of factors ठीक है देखें sum of factors थोड़ा सा tricky है tricky नहीं है बस थोड़ा सा बड़ा है किसा की हो सकता है आपको formula याद करने में कभी दिक्कत हो जाए लेकिन समझ के हम लोग पढ़ेंगे तो यापको याद हो जाएगा जैसे आप हम लोग लेते हैं फिर से 12 का example सबसी composite number है इसी कानिस का example बार बार ले रहे है तो 12 है तो 2 square into 3 लिख सकते है ठीक है इसका factors क्या क्या था जल्दी बताइए 1 2 3 4 6 12 ठीक है तो इसको add कर देते हैं हम लोग 1 प्लस 2 ठीक है 1 प्लस 2 गिवस 3 3 प्लस 3 6 6 प्लस 4 10 10 प्लस 16 16 16 प्लस 2 12 गिवस 28 इसका sum जो है वो आगे 28 ठीक है अब यहाँ पर तो हमने 12 लिया पर आगे चलके तो आपका बड़ा बड़ा composite number होगा तो उसको कैसे निकालेंगे तो देखी यहाँ पर एक चीज अब ध्यान देए हम जो ले रहे थे factors हम लोग कैसे निकाल रहे थे different different factors क्या हो रहा था 2 into 3 ठीक है different different values हो सकता है 2 का value कहां से कहा हो सकता था 0 1 2 और 3 का value 0 और 1 जैसे 2 0 into 3 0 जो होता है वो 1 होता 1 एक factor है 12 का अगर 2 1 होता और 3 0 होता तो 2 एक factor है 12 का इसी तरह से हम लोग combinations लेते हैं 2 raise to the power 0 plus 2 raise to the power 1 plus 2 raise to the power 2 bracket बंद फिर याँ 3 raise to the power 0 plus 3 raise to the power 1 ठीक है अब देखिए आप हर possible combination जो है इस ही के multiplication से आगा 2 raise to the power 0 लेते हैं एक बार 3 raise to the power 0 इसको देए कैसे लिखेंगे 3 ठीक है उसके लिखेंगे 2 raise to the power 1 into 3 raise to the power 1 इसी तरह से 2 raise to the power 2 तो इस तरह से हम लोग करेंगे तो हमारा total जो है sum आ जाएगा, sum आ जाएगा क्योंकि हर factors आ गया मेरे पास, ये 1 हो गया, ये 3 हो गया, ये 2 हो गया, ये 6 हो गया, तो हर factors जो आ गया और इसका final जो summation करेंगे, वो हमारा वो आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर आप क्या करें, हम लोग क्या करें, देखी ये वाला जो है, ये व जो एक है, ये एक GP का series है, geometric progression इसको बोलते हैं, ठीक है, हम लोग जब series पढ़ेंगे, AP, GP, तो वहाँ पर देखेंगे, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये एक GP है, ठीक है, तो GP का जो है, आपका formula होता है, जो sum का, GP के summation का, जैसे अगर हम लोग इसको यहाँ पर ये कर देते हैं, erase कर देते हैं, erase नहीं करते हैं, इसको यहाँ next देख लेते हैं, जैसे यहाँ पर रहे है आपका, number को अब हम लोग लिखते है, N is equal to, अगर हम लोग लिख रहे है, A raise to the power P, B raise to the power Q, C raise to the power R, ऐसा है आपका number, ठीक है, तो इसका हम लोग देखा था कि कैसे A का value जो ह factors में ले रहे थे, तो value जो हो रहा था, 0 से P तक range कर रहा था, वैसा ही B, B का भी into कर रहे थे, तो 0 से Q range कर रहा था, और C का जो है वो, 0 से R range कर रहा था, ठीक है, इसी तरह से हमने देखा था, और कैसे हमने देखा कि वो summation का product करते हैं, तो हमारा total sum of factors आयाता है, तो यानि हम क to the power, P minus 1, okay, उसके बाद आपका आजाएगा, यह, अच्छा, यहाँ पर, sorry, यह P plus 1 होता है, P plus 1 minus 1 divided by A minus 1, ठीक है, A जो है, आपका यहाँ क्योंकि common difference होता था, मतलब common, जो हम जो GP देखते थे, उसमें जो हमारा common difference होता था, वो यहाँ पर A हो जाएगा, वैसे ही इसको कर दे करेंगे multiply into B का same वैसे ही, B अगर raise to the power Q है, तो B हो जाएगा, B raise to the power Q plus 1 minus 1 divided by B minus 1 into C raise to the power R plus 1 minus 1 divided by C minus 1, तो आप इस तरह से अगर करिएगा, तो आपका जो है, हमारा total sum of factors आजाएगा, हम लोग try करते है 12 में, तो 12 के है 2 square है, into 3 है, तो 2 है, यहाँ पर मतलब P जो है, वो 2 है, त हम लोग put करते हैं, यहाँ पर 2, P plus 1 कितना हो गया, 3 cube minus 1 divided by 2 minus 1, यह हो गया bracket के अंडर, into 3 plus 1 को रहेंगे, तो square आजाएगा, square minus 1 divided by 3 minus 1, अब इसको calculate करिए, 2 cube जो होता है, वो कितना होता, जल्दी से बताई, 8 होता है, तो 8 minus 1, 7 हो गया, ठीक है, यहाँ पर जो आपका 7 हो गय आजाएगा, divided by 2, तो आपका आजाएगा, 4, तो 7 into 4 जो है, आपका कितना आता है, 28, तो हमने देखा था हमारा जो, वहाँ पर हम लोग जो add भी किये थे, तो वहाँ पर हमारा sum 28 आ था, और formula से भी 28 आ रहा है, ठीक है, तो आप जो है, इसको sum को वाला formula है, इसको याद रखि कियोंकि आपका directly ये use में आ सकता है, और अगर छोटा अगर रहा तो आप factors निकाल के भी add कर सकते हैं, अगर आपको formula याद नहीं है, लेकिन आपने देखा कि हमने formula कैसे derive किया है, हमने देखा कि कैसे basic से formula derive होता है, तो इसलिए आपको ये formula याद रहेगा, अब बढ़ते हैं अब हम लोग देखते हैं questions, आपको क्या है कि यहाँ पर find करना है, find the number of prime factors, total number of prime factors, तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं, यह 3.5 है, तो 3.5 को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, यह शायद आपके SSC का previous year question है, यह आ चुग है SSC में, ठीक है, तो 3.5 इंटो 2.7 रेस तु पावर 23, तो 3.5 को कैसे लिख सकते हैं, 35 रेस तु पावर 12 इंटो 27 रेस तु पावर 10 इंटो 10 रेस तु पावर 23, तो यहाँ पर हो गया 35 रेस तु पावर 12 इंटो 27 रेस तु पावर 10 इंटो 10 रेस तु पावर 23, तो यहाँ पर हो गया 35 रेस तु पावर 12 इंटो 27 रेस तु पाव हो जाएगा 35 raise to the power 12 into 27 raise to the power 10 into 10 ओके यह आगया आपका number finally अब इसको क्या करना हम लोगो prime factorize कर देते हैं क्योंकि हम किसी भी number को prime factorize करते हैं तो 35 क्या है बता ही है आपका 35 is 7 into 5 तो हम लोग लिख सकते हैं 5 raise to the power 12 into 7 raise to the power 12 27 आपका क्या है 9 3 raise to the power cube जो है वो 27 है तो इसको डाइट लिख सकते हैं 3 raise to the power 30 हो जाएगा और यह हो जाएगा 2 into 5 तो हमारा finally क्या हो जाएगा 2 into 3 raise to the power 30 into 5 raise to the power 13 और 7 raise to the power 12 ठीक है यह जो हो गया पूरा prime factorization हमने कर दिया अब आपको क्या करना है जब आपको total number of prime factors निकालना था तो हम लोग क्या करते थे सिर्फ power को add कर देते तो इसका power हो गया 1 1 plus 30 means 1 plus 30 plus 13 plus 12 ठीक है यह हो गया आपका 25 यह हो गया आपका 31 तो 31 plus 25 कितना हो गया बताईए यह हो गया 56 तो हमारा जो total number of prime factors आ गया वो आ गया 56 ठीक है बहुत सिंपल था अगर आपको पता है कि total number of prime factors कैसे निकालते हैं तो यह question को आप बना सकते थे आपको क्या करना है सिर्फ सबसे पहले प्राइम फैक्टर निकालना है आपको सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन ही करना पड़ेगा प्राइम फैक्टराइशन कर लिजिए उसके बाद जो है इसका अंसर आ जाएगा देखते है next question find the total number of natural number solutions of the equation a square minus b square is equal to 840 ठीक है देखे अब यह question आपको लग रहा होगा कि directly application number system में factors का कैसे होगा अब आप यहाँ पर देखिए ठीक है a square minus b square is given as 840 ठीक है तो a square minus b square को हम लोग कैसे लिख सकते है a minus b into a plus b ठीक है यह तो पता होगा आपको लोग और यह है is equal to 840 अब देखिए क्या है कि a minus b और a plus b जो है यह एक तरह का factors है मतलब combination of factors जैसे कोई भी number हो सकता है 840 को अगर हम लोग जैसे divide करते है तो जैसे 420 ठीक है 420 420 into 2 is equal to 840 होता है तो हम लोग कहेंगे कि जो हमारा sorry यहाँ पर इसको 2 ऐसे लिखते है 2 into 420 लिखते है ठीक है तो एक बार जो है a minus b का value 2 होगा और a plus b का value 420 होगा ठीक है ऐसा possible pairs हम लोग को बहुत सारा मिलेगा जित तो इन भी factor हम लोग निकालते हैं उसको हम लोग pairs में तोड सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं ज्याहाँ निकालना पड़ेगा सबसे पहले total number of factors तो total number of factors निकालने गा हमारे थरीकर क्या था Prime factorization करते है ठीक है तो Prime factorization हम लोग करते है 840 का जल्दी से बताएई क्या क्या होगा 420 अभी हमने किया था लेकिन फिर से कर देते हैं 2105 335 57 ठीक है तो आपका कितना आगे 2Cube यह आ गया आपका 2 cube into 3 into 5 into 7 ठीक है यहां तक किसी को कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए अब आप total number of factors बता ही कितना होगा सबका power mad करते हैं तो आ जाएगा 4 into 2 into 2 into 2 तो आ गया 4 to the 8, 8 to the 16 and 16 to the 32 तो total number of factors जो आ गया वो आ गया आपका 32 लेकिन यहां पर ध्यान दीजे यहां पर आपका क्या है कि यहां पर a minus b का value और a plus b का value जो है वो मतलब ऐसे है न 2 जैसे दो factors को multiply कर रहे हैं तो वो जो है 840 दे रहा है तो यानि हम लोग को actually total number of factors को pair में तोड़ना है तो जब भी pair में तोड़ेंगे तो वो क्या हो जाएगा 32 हम लोग करेंगे divided by 2 तो हमारा आ जाएगा 16 तो actually में 16 pairs जो है वो possible है इसका ठीक है और 16 pairs जो possible है वो हर बार जब लोग solve करेंगे उसको तो उसका जो है unique value देगा a और b का तो हम लोग कहेंगे कि total number of natural solutions of the equation कितना हो जाएगा 16 तो आपने देखा कि यह indirect use था number system का ही ठीक है आपका ऐसा बहुत सारा question आएगा जहाँ पर आपको नहीं लगिया कि number system का concept लगेगा या factors का concept लगेगा पर जब आप उसमें आगे proceed करिएगा तो आपको दिखेगा कि factors का बात आ रहा है तो जहाँ पर भी आपको वैसा factors का बात आएगा तो आपको इसी तरह का use होगा number of factors निकालना आएगा product का होगा sum का होगा ठीक है तो इस तरह की concept से आप इसको use कर सकते हैं अगों लोग देखते हैं आगे find the number of factors that are perfect square ठीक है यहाँ पर आपको एक number दिया हुआ है 2 raise to the power 12 into 3 raise to the power 9 into 5 raise to the power 11 into 13 raise to the power 10 ठीक है यह आपको एक number दिया हुआ है अब देखिए अभी तक हमने क्या किया था यह अभी prime factors में raised है सारा चीज़ है मतलब यह ऐसा form में है जैसा होता है किसी भी composite number को हम लोग prime factorize करत factors जो है वो perfect square होना चाहिए मतलब आपका कोई factor है वो perfect square कब होगा अगर हम लोग उसको under root करें तो उसके बाहर जो है वो एक natural number है ठीक है जैसे अगर F 4 हो जाए अगर F 4 हो जाए तो बाहर आ जाएगा 2 ठीक है तो मतलब आपके factor जो है वो उसको comprise करना होगा या तो 2 square या तो 3 square या तो 5 square या तो 13 square मतलब minimum वो बाकी का भी square से ले सकता है 2 square भी रहे 3 square भी रहे 5 square जैसे for example हम मानते एक factor है वो है 2 square into 3 square है ठीक है और बाकी का जो है वो rest to the power 0 है 5 into 5 raised to the power 0 into 13 rest to the power 0 वो भी एक factor होगा तो अगर हम इसको करते है 2 raised to the power square into 3 raised to the power 0 तो इसका बाहर आ जाएगा 6 ठीक है तो इसी तरह के factors को हम लोग को लेना है जब इस तरह के factors को हम लोग को consider करना है तो हम लोग का question जो है वो थोड़ा change हो जाएगा change कैसे हो जाएगा हम लोग क्या करते हैं कि individual को हम लोग पहले ही से square raise कर देते हैं जैसे हम मानी यहाँ पर 2 जैसे 2 raise to the power 12 है तो अगर हम 2 raise to the power square लिखें तो कितना हो जाएगा मतलब 4 करें तो 4 raise to the power कितना आ जाएगा बताएगे आपका 2 है तो 4 raise to the power 6 आ जाएगा हम लोग लिख सकते हैं इसको कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक क्योंकि अंदर अगर हम लोग ले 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 2 और आ जाएगा तो 4 आ जाएगा और ऊपर raise हो जाएगा 6 ठीक है अब यहाँ पर देखें 3 raise to the power 9 है तो इसको हम लोग क्या लिखते एक 3 को बाहर निकाल लिएते हैं तो 3 raise to the power 8 को हम लोग सकते हैं 9 raise to the power 4 इस clickования आपका 5 raise to the power 11 एक 5 को बाहर कर लेते तो आपका आ जाएगा 25 raise to the power 5 वैसने 13 को हम लोग ले ले लेते हैं तो आपका आजाएगा 169 और 169 जो है आपका raise to the power हो जाएगा 5 ठीक है तो अब देखें यह number बन गया आपका ये भी factors ही है अभी तक factors है लेकिन ये सब जितना भी factors है ये सब अपने में ही perfect square है ठीक है तो इनका जो combination होगा वो भी perfect square होगा ये तो बहुत simple है तो अब यहाँ पर आपको क्या कर लेना है सिर्फ आपको factors calculate कर लेना है तो factors कैसे calculate कर लेना है सब में 1 add कर द 30 हो गया और 760 42 हो गया तो 42 x 30 तो करेंगे 326 and 1260 ठीक है तो total number आपका total number of factors आ गया जो की perfect square है वो है 1260 ठीक है यहाँ तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए अब उन लोग देखते हैं आगे ठीक है next question है आपका find the number of factors that end with 0 देखिए यह थोड़ा सा यह भी थोड़ा सा tricky question है लेकिन अगर आप इसको imagine कर पा रहे है तो आप बना लीजेगा ठीक है सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं इसको prime factor में छोड़ तोड़ देते है तो 12 raised to the power square into 25 raised to the power cube into 21 raised to the power 4 है तो 12 को कैसे लिख सकते 12 जो है आपका वो है two square into three तो बहर आजाएगा आपका two raised to the power 4 into three square 25 जो है वो अल्रेडी five का square है तो भो जाएगा six और 21 जो है वो 73 है तो seven raised to the power four into three raised to the power four इसको arrange कर लेते हैं two raised to the power four into 3 raised to the power six into five raised to the power six into seven raised to the power four ठीक है अब देखिए आपको क्या करना है कि आपको निकालना है वैसा factors ठीक है वैसा factors जिसमें last में 0 हो ठीक है तो on the safe side हमको अगर ऐसा अभी factors निकालना हो तो हम क्या करते हैं कि हम पहले ही 10 को बाहर कर लेता है जैकि ऐसे अभी आप ऐसे देखे जैसे अगर हम यहां से 10 को बाहर करते हैं मतलब 2 का एक 2 निकालेंगे 5 क एक 5 निकालेंगे ठीक है तो यहां से अगर हम 10 बाहर लेते हैं तो 10 into 2 raise to the power cube 3 raise to the power 6 5 raise to the power 5 और 7 raise to the power 4 हो जाएगा ठीक है अब देखिए इनका जो भी possible combination होगा यह जो bracket के अंदर है ठीक है जो भी हो चाए 0 हो उसमें या नहीं हो ठीक है अगर जैसे मानते है कि इसका एक combination हो जिसमें 2 raise to the power 0 और 5 raise to the power 0 है ठीक है तो वो obviously उसमें 0 नहीं होगा लेकिन हम लोग क्या कर रहे है safety side के लिए हम लोग 10 को बाहर कर दे रहे है तो जो भी number इसके अंदर इस box के अंदर से आएगा उसमें 10 multiply करेंगे तो वो भी एक factor होगा इसका वो भी एक factor होगा पूरे number का और उसमें last में 0 भी होगा ठीक है इसलिए हमने 10 बाहर कर लिया तो अब आपको क्या करना है आपको सिर्फ simple calculate करना है कि इसके अंदर से कितना different numbers बाहर आएगा तो कैसे निकालते थे वही करेंगे सब में add कर देंगे यह 4 into 7 into 6 into 5 ठीक है अब आप multiply कर लिजे तो आपका आपका end करेगा with 0 ठीक है यहां तक तो किछी को कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए यहां आपका बहुत मतलब कह सकते हैं कि अभी तक हम basic concept से ही चल रहे है हम लोग अब हम लोग देखते हैं आगे find the sum of even factors of okay अच्छा देखिए अब यहां पर क्या है कि आपको sum निकालना है even factors का ठीक है तो सबसे पहले तो हम लोग break कर लेते हैं किसी भी number आपका दिया हुआ है 6 raised to the power cube into 25 raised to the power cube into 21 तो 6 को कैसे लिख सकते हैं 2 into 3 तो 2 cube into 3 cube into 5 raised to the power 6 into 7 into 3 तो हमारा बनगे final 2 raised to the power cube यहां पर लिख रहे है 2 raised to the power cube into 3 raised to the power 4 into 5 raised to the power 6 into 7 ठीक है यह आपका हो गया final prime factorization अब देखिए कि आपको sum of even factors निकालना है ठीक है तो सबसे पहले देखिए अगर हमको कोई भी अभी जैसे हमने 0 के लिए किया था तो हम सा होगा ठीक है तो वही हम लोग सबसे पहले करते हैं क्या करते हैं सबसे पहले तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि total number of factors निकाले उसमें फिर 2 raised to the power 0 कर दे ठीक है और उसके बाद जो rest factors आया है उसको calculate करें और उसके आद उसमें से minus करेंगे तो हमारा even factors आएगा यह लंबा process हो ज है उसको 2 से multiply कर देना है क्योंकि वो even factor ही मांग रहा है तो हम लोगा कितना हो गया जल्दी बताईए से यह जो हो गया यह आपका आगया मतलब यह अब आपको actually इस box के अंदर calculate करना है ठीक है इसका sum अगर हम लोग calculate कर ले इसका sum हम लोग calculate कर ले और उसको हम लोग 2 से multiply कर द रहेगा और जो भी sum आएगा इसका उसको हम लोग सिर्फ क्या करेंगे वो 2 से multiply कर देंगे तो हम लोग क्या करते हैं अपर apply करते हैं हमारा वो वाला जो हमारा जो formula था उसको apply करते हैं सम वाला सम वाला जो हमारा था उसको apply करें यहाँ पर देखिए यहाँ पर आब आता है 2 स्क्वार है 3 4 है तो हम लोग सबसे पहले apply करते हैं सम वाला तो सम क्या हो जाएगा 2 raise to the power cube minus 1 by 2 minus 1 यह हो गया आपका bracket के अंदर यह आ गया दूसरा 3 raise to the power 5 minus 1 by 3 minus 1 5 raise to the power 5 sorry 5 raise to the power 7 minus 1 by 5 minus 1 और यह हो गया आपका 7 का 1 है तो 7 स्क्वार हो जाएगा minus 1 divided by 7 minus 1 तो अब जो भी इसको calculate करिएगा यह देखिए आपका calculation easy हो गया बहुत आप यहाँ पर करिएगा 2 कियो बेट तो आपका जो भी calculation आएगा उसको सिर्फ आप लोगो 2 से multiply कर देना है ठीक है तो जो भी आपका यह तो हो गया आपका sum इस box का ठीक है इस box का हो गया और हर factors जो जो भी factor इस box से निकल के आ रहा है वो multiplied हो रहा है 2 से finally तो multiply हो रहा है 2 से तो हम लोग क्या कर सकते है कि इस box का भी अगर हम लोग sum निकाल ले total number of factors जो भी जितना factors आ रहा है इस box से उसका sum उसमें अगर हम लोग 2 multiply कर देंगे तो हमको total sum आ जाएगा ठीक है तो आप इसी तरह से जो है आपको questions आ सकता है जैसे आपको एक question और भी तो आपको क्या करना था सिर्फ 10 को बाहर निकाल लेना था जो आपके box के अंदर चला जाएगा उसका sum निकाल लीजे और finally जो है वो 10 से multiply कर देंगे तो इस तरह का questions जो है हम लोग आगे भी practice करेंगे हमारा test series जो आएगा उसमें इस तरह का बहुत questions रहेगा यहाँ पर motive था हमारा की factors का जो concept है एकदम basic सा जो concept है वो आपको बता दिया जाए अगर इस तरह का question आए तो आपको कैसे handle करना है ठीक है तो सबसे पहले हम लोग क्या करना है prime factorization करना है किसी भी number का prime factorization करने के बाद हम लोग को break कर लेना है उसके आद हम लोग को या तो total number of factors पूछ सकता है या तो even या तो odd या तो prime factors या तो sum पूछ सकता है या तो product पूछ सकता है इन सभी चीज का मिला जूला कुछ question आएगा तो आपको बस क्या करना है एकदम basic से जाना है और question को attempt करना है ठीक है तो अब हम लोग मिलते है next lecture में तब तक आप number system practice करते रही है revise करते रही है अगले lecture में हम लोग देखेंगे number of counting how कैसे count करते है trailing zeros को और SCF और LCM जो है उसको हम लोग start कर देंगे ठीक है तो अब जो है number system almost end पर end पर आने वाला है कुछ mislaneous topics है जैसे finding squares और hexadecimal वाला भी देख लेंगे कैसे convert होता है decimal to hexadecimal और octadecimal तो उस तरह का भी questions आता है तो उसको भी question attempt करिए ठीक है आप जाईए और जाकि question attempt करिए और जो है देखिए अगर confusion होता है तो फिर से इस lectures को देखिए और practice करते रही है ठीक है तो हम लोग मिलते है next lecture में thank you